Hello, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा 12 इतिहास का पार्ट 8, किसान ज़मींदार और राज्य मुगलकालीन समाज में या मुगलकालीन शासन में, यह महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट चैप्टर लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं, जिसके हमने कई टॉपिक ऑलरेडी कर लिए हैं। प्लीज आप प्रीवियस वीडियोस में उसको जरूर क्लियर करेंगे। और आज हम पहुंचे हैं एक बेहद खास टॉपिक में, यानी मुगलकालीन में भू राजस्व प्रणाली, लैंड रेवेन्यू सिस्टम अंडर या ड्यूरिंग मुगल पीरियड। ये बहुत बेहद खास टॉपिक है, जिस टॉपिक की जिस टॉपिक से बहुत सारे सवाल आपके 12th क्लास के परीक्षाओं में और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। यानी कि लैंड से रेवेन्यू निकालने का जो सिस्टम था वो क्या था और वो कैसे काम कर रहा था। पर इससे पहले कि ये इंपॉर्टेंट सेशन हम स्टार्ट करें, एक और बेहद खास जानकारी ये है कि Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे निःशुल्क रूप से कक्षा 7 से 12 की सारी शिक्षा ले सकते हैं, किसी भी स्टेट बोर्ड या सीबीएसई बोर्ड की। हिंदी माध्यम में आपको ये सारी शिक्षा मिलेगी। यहाँ एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद आपको कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं देना पड़ेगा। तो आप UP board से हैं, bihar board से हैं या मध्य प्रदेश बोर्ड से हैं या आप एनसीईआरटी फॉलो कर रहे हैं, आपकी सारी की सारी शिक्षा हिंदी माध्यम में बिल्कुल निःशुल्क सभी विषयों की सभी कक्षाओं की Magnet Brains Hindi पर कक्षा 7 से 12 तक की मिलेगी। इसी खास जानकारी के साथ हम शुरू करते हैं आज का ये खास टॉपिक और समझते हैं कि लैंड रेवेन्यू सिस्टम क्या था। अब देखिए, हमने प्रीवियस सेक्शन में भी ये चर्चा की हुई है कि भाई 1526 पानीपत की प्रथम लड़ाई 1526 में जीतने के बाद बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की और अठारह तक बहादुर शाह जफर द्वितीय तक ये चलता रहा। ठीक बात। अब इसमें जो प्रमुख रूप से भू राजस्व की प्रणाली थी वो लगभग सिमिलर तरीके से चल रही थी, खास करके जब अकबर आए और अकबर के समय में जो प्रमुख रूप से भू राजस्व प्रणाली शामिल हुई इस समाज में, मुगल साम्राज्य में, वो आगे के वंशजों ने भी उसको लागू रखा। इसमें से बहुत सारे, मैं आगे भी डिस्कस करूंगा तो आपको एग्जांपल भी बताऊंगा कि बहुत सारे सिस्टम ऐसे हैं जो आज के भारत में भी भू राजस्व से या, या आप कह सकते हैं कि जो लैंड सिस्टम है पूरा उससे जुड़े हुए हैं। ठीक बात। अच्छा, अब इसमें खास करके अगर हम बात करें तो दो तीन नामों की चर्चा आपको देखनी है। एक अकबर के पीरियड की, एक इनके वित्त मंत्री टोडरमल की, और इनके द्वारा स्थापित तीन महत्वपूर्ण लैंड रेवेन्यू सिस्टम या भू राजस्व प्रणाली की। पर उससे पहले हम एक एक करके कुछ महत्वपूर्ण चीजें देखते हैं। तो मुगल काल में भू राजस्व आय का सर्वप्रथम स्रोत था। ठीक बात है, हर सरकार को या हर साम्राज्य को इनकम के लिए, रेवेन्यू के लिए कुछ सोर्स चाहिए। तो अलग अलग सोर्सेस की बात करें, जैसे जजिया कर था और कई तरह के दंडित करने वाले कर थे, लेकिन इसके अलावा जो है भू राजस्व से जो इनकम सरकार को या साम्राज्य को मिल रही थी, मुगल साम्राज्य को, वो सबसे प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम था।
राजस्व के आकलन तथा वसूली के लिए एक प्रशासनिक तंत्र का भी होना आवश्यक था। यह बिल्कुल ठीक बात है, एक ऐसा प्रशासनिक तंत्र या प्रशासनिक अमला चाहिए था या एडमिनिस्ट्रेटिव एक पूरा फॉर्मेशन चाहिए था जो इस पूरे लैंड रेवेन्यू सिस्टम को क्या कर सके, आ, बता सके या उसको लैंड रेवेन्यू सिस्टम को लागू कर सके। अब इसमें दो पार्ट था, देखिए, एक था ये जो पूरा प्रशासनिक तंत्र था, भू राजस्व का जो प्रशासनिक तंत्र था, इसके दो महत्वपूर्ण कार्य थे या स्टेप थे। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। इसके दो इंपॉर्टेंट क्या थे, स्टेप थे। तो पहला स्टेप, पहला स्टेप क्या था? पहला स्टेप यह था भू राजस्व का निर्धारण, भू राजस्व का निर्धारण, ठीक है। और दूसरा इसमें पॉइंट क्या था? दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यह था कि भू राजस्व की वसूली, भू राजस्व की वसूली, ठीक है, यानी determining the what determining the land revenue and collecting the land revenue. ये दो महत्वपूर्ण पार्ट इस प्रशासनिक तंत्र थे कि भाई किसी जमीन में कितना टैक्स वसूलना है पहले तो वो डिसाइड करना था, वो भी प्रशासनिक कार्य किया जाता था। दूसरा, और उसके एक तरीके होते थे, उसका बाकायदा फॉर्मेट होता था। और तीसरा, उसको वसूलना या लोगों से निकालना। तो यहां पे दो पार्ट फिर आ जाते थे, एक आ जाता था जमा और एक आ जाता था हासिल, ठीक है। यानी कितना पैसा आपका रेवेन्यू, कितना आपको जमा करना है और कितना एक्चुअल में मिलता था, ये इसमें दो पार्ट आते थे, अभी इसकी हम चर्चा करेंगे। तो ये भू राजस्व का जो है पूरा प्रशासनिक तंत्र था जो मुगल पीरियड में हमें देखने के लिए मिला। ये इंपॉर्टेंट है, इसका आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो इसमें बहुत महत्वपूर्ण चीजें आती हैं। अब देखिए, इस तंत्र में सबसे महत्वपूर्ण चीज होता था दीवान। अगर इस पूरे प्रशासनिक तंत्र की बात की जाए तो दीवान क्या होता था, सबसे महत्वपूर्ण तंत्र होता था, जिसको हम वित्त मंत्री कहा करते थे, है ना। इसकी भूमिका महत्वपूर्ण थी क्योंकि समस्त राज्य की वित्तीय व्यवस्था की देखरेख इसकी जिम्मेदारी होती थी। तो देव वित्त मंत्री दीवान को कहा जाएगा। यह चीज नोट डाउन करके आप रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मुगल शासन के अंतर्गत अकबर ऐसा पहला सम्राट था जिसने भू राजस्व व्यवस्था को सुचारू रूप से क्या किया, व्यवस्थित किया और मध्यकालीन भारत की सर्वोत्तम यानी सबसे अच्छी भू राजस्व प्रणाली का निर्माण किया। तो whenever we will talk about the land revenue system in the medieval period, we will have to talk about the Akbar who gave the fantastic, fantabulous and the most extraordinary land revenue system in the country. तो इस चीज की चर्चा यहां पर की गई है कि सबसे बेहतरीन अगर भू राजस्व प्रणाली किसी ने दिया तो अकबर ने दिया, व्यवस्थित दिया और मध्यकालीन भारत में चलता रहा।
मुगल सम्राट अकबर ने अपने सुयोग्य वित्त मंत्री राजा टोडरमल की सहायता से, इनका नाम बहुत फेमस है, बहुत कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में आता है कि टोडरमल किस चीज से संबंधित है, तो भू राजस्व से। किसके वित्त मंत्री थे? अकबर थे। अकबर का वित्त मंत्री कौन? टोडरमल। इनके द्वारा दी गई भू राजस्व प्रणाली कौन थी? तो जब्ती दहसाला, अभी चर्चा करेंगे उसकी। इनकी सहायता से भू राजस्व व्यवस्था के क्षेत्र में जिस प्रणाली को स्थापित किया गया वह सबसे इंपॉर्टेंट प्रणाली थी और मुगल कालीन में वो इस भू राजस्व व्यवस्था की बुनियाद बनी रही। अब जो इस सिस्टम को वो ले आए तो भारतीय इतिहास में इस प्रणाली को दहसाला बंदोबस्त, आईने दहसाला या जब्ती प्रणाली कही जाती है, या राजा टोडरमल की भी भू राजस्व प्रणाली कही जाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहां से हम थोड़ा सा एक और छोटा सा शॉर्ट नोट लेकर चलेंगे और वो चलेंगे क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक बात, भू राजस्व प्रणाली, जाहिर सी बात है मुगल काल की बात हो रही है। ठीक है, अब इस भू राजस्व प्रणाली के तीन महत्वपूर्ण पार्ट थे। ठीक है जी, कौन से अभी देख लेते हैं। एक, दो, तीन। ठीक, पहला और सबसे महत्वपूर्ण दहशाला। ठीक, इसको और क्या कहते थे? इसको जब्ती भी कहते थे, जब्ती। ठीक है, जब्ती या दहसाला प्रणाली। दूसरा दूसरा गल्ला बख्श, तीन प्रणालियां थी ना महत्वपूर्ण, तो गल्ला बख्शी और कनकूत। गल्ला बख्शी क्या था देखेंगे, और तीसरा कनकूत। अब देखिए ये तीन तरह की भू राजस्व प्रणाली अकबर काल में चल रही थी। ठीक है, जिसमें इस जब्ती या दहसाला की जो प्रणाली थी वो प्रमुख रूप से स्थापित की किसने? टोडरमल ने। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्यों थी? क्योंकि 12 से 15 जो प्रोविंसेस थे, प्रांत थे, उसमें 8 से 9 प्रांतों में ये दहसाला सिस्टम चल रहा था, बहुत महत्वपूर्ण था। अब ये दहसाला प्रणाली था क्या? दहसाला या 10 साला से ये कह सकते हैं आप निकला है, जो 10 साल, इसमें क्या होता था, इसमें 10 साल का औसत निकाला जाता था। ठीक है, 10 वर्षों का औसत उत्पादन, औसत यानी एवरेज, औसत उत्पादन, ठीक। तो मान लीजिए कि 10 वर्षों का कभी 10 कुंटल हुआ, कभी 20 कुंटल हुआ, कभी 30 कुंटल हुआ, तो ऐसा करके 10 से डिवाइड करके हमने औसत उत्पादन निकाल लिया और मानते हैं कि चलो इस बार भी उतना उत्पादन होगा। और उसका फिर क्या होता था, वन बाई थ्री पार्ट, एक बटा तीन भाग राजस्व के रूप में लिया जाता था, राजस्व के रूप में। उससे पहले इसमें और क्या होती थी, जमीन की पैमाइश, कितनी जमीन है, ये सारी चीजें डिसाइड की जाती थी। मैंने बताया था ना, दो हिस्से होते हैं, पहले राजस्व को निर्धारित करना कि भाई अक्सर में राजस्व लेना कितना है, तब वसूलना है। तो 10 वर्षों का औसत उत्पादन एक बटा तीन भाग राजस्व के रूप में लिया जाता था, जमीन की पैमाइश होती थी। यह जब्ती या दहसाला सिस्टम था। गल्ला बख्शी में क्या था, यहां मुख्य रूप से होता था क्या, यहां होता था बंटवारा, ठीक है। ये बंटवारा कैसा था, ये मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं, फिर अभी पॉइंट्स को भी डिस्कस करेंगे। बंटवारा क्या होता था कि जैसे मान लीजिए फसल है, तो फसल अगर खेतों में खड़ी है तो बंटवारे तीन तरह के होते थे। एक होता था कि खेतों में फसल है तभी अधिकारी आएंगे, बोलेंगे इतना सरकार का इतना आपका, ये अपना फसल आप ले जाइए, हम काट के अपना देख लेंगे। तो एक ये बंटवारा होता था। दूसरा, मान लीजिए फसल काट के खलिहान में रखी हुई है, तो खलिहान में आए कि ठीक है खलिहान में आ गई है फसल, इतनी मेरी इतनी आपकी। या ऐसा होता था कि खलिहान में अनाज रखा है तो अनाज इतना अनाज आपका इतना मेरा। तो इस तरह से बंटवारा हो जाता था सीधे सीधे वहीं पे। और उसमें ये सिस्टम ये होता था कि उसमें लाभ और हानि किसान और साम्राज्य दोनों को फिर सहना पड़ता था। ये एक इसकी खूबी थी। कनकूत में क्या होता था कि इसमें अधिकारी गांव में जाते थे, गांव में अधिकारी जब जाते थे तो वहां पर पैमाए वहां पे सब निरीक्षण करते थे, निरीक्षण करके बोलते थे कि इतना टैक्स हुआ। ये कम राज्यों में था। सबसे अधिक फेमस ये जब्ती प्रणाली दहसाला प्रणाली थी जो टोडरमल ने दी। इसका क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आता है कि जब्ती प्रणाली किसने दी थी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रहेगा, ये इंपॉर्टेंट है। आइए इसके कुछ पॉइंट्स भी देख लेते हैं, रटना नहीं है बिल्कुल भी। तो अकबर के शासनकाल में उसके साम्राज्य में भू राजस्व की तीन प्रणालियां थी। कौन? दहसाला बंदोबस्त, गल्ला बख्शी प्रणाली और नस्क या कनकूत प्रणाली। इसको नस्क भी बोलते थे, कनकूत को नस्क भी बोलते थे, ठीक है, नस्क, ये भी ध्यान रखिएगा, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। नस्क प्रणाली, इस प्रणाली में सर्वाधिक महत्वपूर्ण दहसाला बंदोबस्त था जो साम्राज्य के अधिकांश प्रांतों में प्रचलित था। तो ये फेमस ही इसलिए था क्योंकि ये ज्यादा से ज्यादा प्रांतों में क्या था, फेमस था, प्रचलित था। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। <clears throat> अब आइए थोड़ा दहसाला बंदोबस्त के बारे में देखते हैं।
तो यह सबसे सबसे सफल प्रणाली रही। इसके प्रमुख प्रणेता अकबर के वित्त मंत्री टोडरमल थे। दहसाला बंदोबस्त से तात्पर्य था कि पहले दस वर्षों के मूल्यों का औसत मिलाकर लगान निश्चित किया जाता था। अभी मैंने आपसे डिसाइड ये डिस्क्राइब किया। इस व्यवस्था के तहत प्रत्येक भूमि की पैमाइश, यानी पहले भूमि का एक तरह से कह सकते हैं कि निरीक्षण होकर कितने बाई कितने की जमीन है, कैसी जमीन है, ये उपजाऊ है कि परती है, इसके अतिरिक्त उसकी पैदावार का सही पता लगाने की व्यवस्था की जाती थी। विभिन्न स्थानों पर खाद्यान्नों की विभिन्न कीमत के आधार पर सिक्कों के रूप में लगान लेने की व्यवस्था की गई। ये एक इंपॉर्टेंट और बहुत पॉइंट है सिस्टम का। इसलिए यहां पर पहली बार ऐसा देखा गया कि जो रेवेन्यू या लगान वसूलने का सिस्टम है वो केवल अनाज नहीं बल्कि सिक्के या मुद्रा के रूप में शुरू किया गया। सो here comes, यहां से क्या शुरुआत होगी आपको, अर्थव्यवस्था की, अर्थव्यवस्था का मौद्रिकीकरण, अर्थव्यवस्था का मौद्रिकीकरण यानी मोनेटाइजेशन ऑफ इकोनॉमी, ये चीज आपको यहां पर दिखाई देनी शुरू हो जाएगी। अकबर के दरबारी इतिहास अबुल फजल ने दहसाला बंदोबस्त के में लिखा है कि इस व्यवस्था के अंतर्गत प्रत्येक परगने की पिछले 10 साल इसकी उपज और उपज की कीमत की जानकारी ले ली जाती थी और उसका दसवां भाग वार्षिक मालगुजारी के रूप में निश्चित कर दिया जाता था। यह भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। मुगल साम्राज्य के आठ महत्वपूर्ण प्रांत दिल्ली, आगरा, अवध, इलाहाबाद, मालवा, अजमेर, लाहौर, मुल्तान, यहां पर यह दहसाला बंदोबस्त क्या था, फेमस था। अब इसकी क्या क्या विशेषताएं थी? भूमि को नापने के लिए रस्सी के स्थान पर बांस के टुकड़े का इस्तेमाल किया जाता था। ये एक इंपॉर्टेंट बात है, यानी रस्सी नहीं बांस का टुकड़ा रहेगा उसी से नापा जाएगा, जो लोहे के छल्लों से जुड़ा रहता था, क्योंकि रस्सी मौसम के प्रभाव से घट बढ़ भी सकती थी, तो एक बांस का टुकड़ा लेकर नापते थे कि कितना बड़ा है कितना छोटा है। ठीक है, भूमि के क्षेत्रफल की इकाई बीघा मानी गई, जिसकी नाप साठ गज और साठ गज होती थी। तो भूमि को जो, अच्छा ये यहां पे कंफर्म कर लेंगे आप, ये मैं, हाँ, ये जो ये जो बीघा शब्द है ना, ये बीघा है, ये यूनिट ऑफ मेजरमेंट है। अभी भी मैंने अभी आपसे शुरू में चर्चा की ना कि बहुत सारी चीजें आज भी यूज की जाती हैं, तो बहुत सारी चीजें जो यूज की जाती हैं उसमें बीघा आज भी इस्तेमाल किया जाता है। आज भी अलग अलग जगहों पर, जैसे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बीघे छोटे होते हैं, पूर्वांचल में आप चले जाइए बड़े होते हैं, मध्य भारत में कुछ और सिस्टम होता है, पर ये बीघा का सिस्टम आज भी है। उस समय बीघा छत्तीस सौ वर्ग गज का हुआ करता था, तो पहले पैमाइश होती थी। ठीक है, ये दहसाला में, तो ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये एक और आप कंफ्यूजन दूर कर लीजिएगा, ये जो आ, आ, जो आईने अकबरी का स्रोत मिला है वहां से एक बटा दस भाग, मतलब एक दसवां भाग जो होता था, एक बटा दस भाग, आप ऐसे अबुल फजल के अनुसार एक बटा दस भाग में लिख सकते हैं। ठीक है, ये जो लैंड रेवेन्यू मिलता था ये एक बटा दस भाग ही है दहसाला में। एक बटा तीन का भी चर्चा है, एक बटा दस का भी है कि पूरा औसत निकाल के दस सालों का उसका दसवां भाग टैक्स के रूप में लिया जाता था। ये आईने अकबरी में ये स्रोत मिलता है, तो ऐसा अलग अलग भी है, तो आप इसको लिख सकते हैं। अच्छा, आगे पंद्रह सौ छियासी सतासी में से गज इलाही का प्रयोग किया गया, गजे सिकंदरी का प्रयोग किया गया, ये सब भूमि पैमाइश के समय इस्तेमाल किया जाता था। इस व्यवस्था के अंतर्गत कृषि योग्य भूमि को चार भागों में विभाजित किया गया है और इस व्यवस्था के तहत पिछले दस वर्षों की उपज के आधार पर लगान की राशि निर्धारित की गई है। अब वो तीन चार तरह की भूमि कर देते थे। क्या करते थे, एक पौरुल जम, एक जमीन ऐसी होगी जो बहुत उपजाऊ होगी तो वहां से ज्यादा उप, वो उपज मानते थे। एक परती होगी जो कुछ साल बाद छोड़नी पड़ेगी उपज बढ़ाने के लिए। एक वहां पर होती थी पूरा बंजर इलाका जहां पर कभी खेती नहीं होती थी, तो उसी हिसाब से उसको देखते थे। अब देखिए इस व्यवस्था के तहत यहाँ पे एक बटा तीन भाग निर्धारित किया जाता था। देख रहे हैं, तो दोनों सिस्टम चल रही है, आईने अकबरी में एक बटा दस, यहाँ एक बटा तीन। इस व्यवस्था के तहत लगान सिक्कों के रूप में लिया जाता था। इस व्यवस्था के तहत भूमि का किस्म, क्षेत्रफल, पैदावार, आर्थिक हिसाब किताब, ये सब सरकारी कर्मचारी तैयार करते थे। तो जो मैंने आपको शुरू में बताया कि दो हिस्से होते हैं, पहले तो कर्मचारियों को यह डिसाइड करना होता था कि कितना टैक्स हुआ, वो ये सब देख के करते थे, कैसी जमीन है, कितना उपजा उपज है, और फिर उसके बाद उसको वसूला जाता था। ठीक है, जो भूमि जागीरों के रूप में दी गई थी उसकी लगान व्यवस्था का प्रबंध भी केंद्रीय अधिकारी करते थे। अकबर ने किसानों को भूमि का स्वामी स्वीकार किया था और राज्य ने किसानों को सीधा संपर्क स्थापित किया और इस व्यवस्था के तहत आपातकाल की स्थिति में किसानों को राज्य की ओर से सुविधाएं भी दी जाती थी। तो ये पूरा डिटेल भू राजस्व प्रणाली है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। दूसरा पॉइंट एक जो हमने देखा था गल्ला बख्शी, उसको भी देख लीजिए। तो मुगल साम्राज्य के सिंध, अब वो सारे प्रोविंसेस, महत्वपूर्ण प्रोविंसेस में लाहौर हुआ, दिल्ली हुआ, मुल्तान हुआ, इलाहाबाद हुआ, ये जितने प्रोविंसेस थे सब में वो जब्ती प्रणाली या दहसाला था। लेकिन सिंध, कश्मीर, काबुल, कंधार और गुजरात में भू राजस्व की जो प्रणाली थी उसको गल्ला बख्शी कहते थे, जो पहले से चली आ रही है, इसको बटाई प्रणाली कहते थे। बटाई यानी बांटना। इस प्रणाली में तीन तरह से बंटवारा होता था। पहला बंटवारा क्या था? राशि बटाई। राशि बटाई के अंतर्गत खलियान में जो अनाज तैयार होकर रखा हुआ है उसका एक भाग किसान का, एक भाग सरकार का हो जाता था जब फाइनल अनाज बन जाता था। खेत बटाई यानी तैयार हो गया फसल खेत में है और वहीं बांट दिया कि ये आपका हिस्सा रहेगा, ये हमारा हिस्सा रहेगा। ठीक है, तो राशि बटाई, खेत बटाई और तीसरा लाख बटाई। इसमें फसल की मान लीजिए कटाई हो गई है, कट के फसल रखा हुआ है तो डिवाइड हो जाएगा, इतना फसल आपका, इतना फसल मेरा। तो राशि बटाई, ठीक, और खेत बटाई और लाख बटाई, ये तीन तरह की बटाइयां थी जो जो इस गल्ला बख्शी प्रणाली में चल रही थी। गल्ला बख्शी प्रणाली की प्रमुख विशेषता थी कि हानि लाभ जो भी उपज में होता था, क्योंकि सामने दिख रहा है, बाद में डिवाइड हो रहा है, ये सब किसान और साम्राज्य दोनों मिलकर झेला करते थे। ठीक है, किसी एक को नहीं झेलना पड़ता था। तीसरी व्यवस्था थी नस्क या कनकूत। तो मुगल साम्राज्य के बंगाल, उड़ीसा, बरार प्रांतों में भू राजस्व की जो प्रणाली प्रचलित थी उसे नस्क या कनकूत प्रणाली कहते थे। ठीक है, तीन राज्य इंपॉर्टेंट है। कुछ विद्वानों के अनुसार इस प्रणाली के अंतर्गत कर निर्धारण करता गांव का निरीक्षण करता था और निरीक्षण करके वहां पे क्या होता था, जो जरूरी टैक्स रहता था वो कर वहां पे डिसाइड कर दिया जाता था। वह अच्छी और बुरी भूमि को मिलाकर उत्पादन का आकलन करता था और राज्य का कर निर्धारित कर दिया जाता था। तो ये महत्वपूर्ण सिस्टम आपके सामने रखे गए हैं, जिन सिस्टम के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, बहुत डिटेल में समझ सकते हैं कि भू राजस्व की प्रणाली क्या क्या थी। जिसमें हमने एक प्रणाली देखी, कौन सी, कौन सी? जब्ती या दहसाला, जिसको टोडरमल ने लागू किया था। एक हमने देखी आ, कौन सी? आ, गल्ला बख्शी प्रणाली, और जिसमें तीन तरह की बटाई थी, राशि बटाई, खेत बटाई और लाख बटाई। और तीसरा हमने महत्वपूर्ण देखा था कनकूत प्रणाली। तो I hope कि एक शॉर्ट समरी आपको भू राजस्व प्रणाली की समझ में आ गई होगी। उसके जो हमने स्टेप्स की चर्चा की, जो प्रशासन प्रणाली की चर्चा की, वो भी समझ में आ गई होगी। इसमें कहीं कोई डाउट या कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में आप हमें बताइएगा। एक खास बात की जानकारी और ध्यान और रखेंगे कि मैग्नेट ब्रेन्स की अपनी वेबसाइट है magnet brains dot com. यहाँ पर आप CBSE, K to twelve English, CUET, Hindi, UP board, Bihar board कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर आपने seven to twelve Hindi select कर लिया, क्लास ट्वेल्व सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ मैथ, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, इन सारे महत्वपूर्ण विषयों की पढ़ाई आप कर सकते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि एक बार पहले आपको सिलेबस का ओवरव्यू दिया जाएगा, फिर कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, छोटे छोटे concept videos, MCQ, NCERT solution, most important question, सारी चीजों को लाइन से लगाया जाएगा ताकि आपको कहीं भटकना ना पड़े। और कहीं पॉइंट पर क्लिक करके आप सीधे क्लास इस तरह ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप नेक्स्ट वीडियोस, प्रीवियस वीडियो करके आराम से पढ़ लेंगे। और कहीं आप हमारे यूट्यूब से पढ़ें या आप हमारे वेबसाइट से पढ़ें या हमारे ऐप से पढ़ें, ये सौ परसेंट मुफ्त शिक्षा है। सिर्फ आपको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है, जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आप तक लेकर आ सकते हैं, आपके लिए और महत्वपूर्ण टॉपिक्स की चर्चा कर सकते हैं। तो मिलते हैं स्टूडेंट अगली वीडियो में, तब तक बने रहिए Magnet Brains Hindi के साथ। Take care, bye bye.